कठिनाइयाँ हमारी उन्नति में सहायक होती हैं। सुख से मनुष्य को कई लाभ हैं। चित्त प्रसन्न रहता है, इंद्रियाँ तृप्त होती हैं, मन में उत्साह रहता है, उन्नति करने में सुविधा रहती है, मित्र बढ़ जाते हैं, साहस बढ़ता है, मान बढ़ाई के अवसर मिलते हैं। इस प्रकार के और भी लाभ सुख में होते हैं, परंतु दुख के लाभ भी कम नहीं हैं। दुख से मनुष्य की सोई हुई प्रतिभा का विकास होता है। कष्ट से त्राण पाने के लिए मन के सारे कलपुर्जे बड़ी तत्परता से क्रियाशील होते हैं। शरीर भी आलस्य छोड़कर कर्मनिष्ठ हो जाता है। घोड़े को अच्छी चाल सिखाने वाले सईस उसके पुट्ठे पर हंटर फटकारते हैं, जिससे घोड़ा उत्तेजित होकर जल्दी जल्दी कदम बढ़ाता है। इसी समय लगाम के इशारे से उसे बढ़िया चाल चलाने का अभ्यास कराया जाता है। दुख एक प्रकार का हंटर है जो हमारी शिथिल हुई शारीरिक और मानसिक शक्तियों को भड़काकर क्रियाशील बनाता है और साथ ही धर्माचरण की शिक्षा देकर सही चाल चलना सिखाता है। फोड़ा चिर जाने से उसमें भरा हुआ मवाद निकल जाता है। दस्त हो जाने से पेट में संचित मल की शुद्धि हो जाती है। लंघन हो जाने से कोष्ठगत दोषों का शमन हो जाता है। दुख आ जाने से संचित पाप का भार उतर जाता है और अंतश्चेतना बड़ी शुद्ध, निर्मल एवं हल्की हो जाती है। सोने को अग्नि में डालने से उसके साथ चिपटे हुए दूषित पदार्थ छूट जाते हैं और कांतिमान तथा तपा हुआ शुद्ध स्वर्ण प्रत्यक्ष हो जाता है। मनुष्य की कितनी ही बुराइयां, बुरी आदतें, दूषित भावनाएं और विचारधाराएं तब तक नहीं छूटती जब तक वह किसी विपत्ति में नहीं पड़ता। कुदरत का एक बड़ा तमाचा खाकर उस बेहोश को होश आता है और तब वह उस बेढंगी चाल को संभालता है। जो ज्ञान बड़े-बड़े उपदेशों, प्रवचनों और कथाओं के सुनने से नहीं होता, वह विपत्ति की एक दुलत्ती खा लेने पर बड़ी सरलता से हृदयंगम हो जाता है। इस प्रकार कई बार कालदंड का एक आघात हजार ज्ञानी गुरुओं से अधिक शिक्षा दे जाता है।
सुख में जहाँ अनेक अच्छाइयाँ हैं, वहाँ यह एक भारी बुराई भी है कि मनुष्य उन सुख साधनों को सत्कर्म बढ़ाने में लगाने का सदुपयोग भूलकर ऐश उड़ाने, अहंकार में डूब जाने, अधिक जोड़ने के कुचक्र में पड़ जाता है। उसके समय का अधिकांश भाग तुच्छ स्वार्थों में लगा रहता है। परमार्थ की ओर से वह प्रायः पीठ ही फेर लेता है। इस बुरी स्थिति से अपने पुत्र को बचाने के लिए ईश्वर उसकी धन संपत्ति छीन लेते हैं। पढ़ने से जी चुराकर हर घड़ी खिलौने से उलझे रहने वाले बालक के खिलौने जैसे माता छीनकर छिपा देती है, वैसे ही धन, संतान, स्त्री, वैभव आदि के खेल खिलौनों को छीनकर ईश्वर हमें यह प्रेरणा देता है कि इस झंझट की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण कार्य आपके लिए करने को पड़ा हुआ है। खेल छोड़ो और स्कूल जाओ की शिक्षा के लिए कई बार हानि का, आपत्ति का दैवी आयोजन होता है। कितनी ही उच्च आत्माएँ तप रूपी कष्ट को अपना परम मित्र और विश्व कल्याण का मूल समझकर उसे स्वेच्छापूर्वक छाती से लगाती हैं। इससे उनकी कीर्ति अजर अमर हो जाती है और उस तप की अग्नि युग युगांतरों तक जनता को प्रकाश देती रहती है। हरिश्चंद्र, प्रहलाद, शिवी, मोरध्वज, दधीची, प्रताप, शिवाजी, हकीकत राय, वंदा बैरागी, भगीरथ, गौतम बुद्ध, ईसा मसीह आदि ने जो कष्ट सहे वे उनने स्वेच्छापूर्वक शिरोधार्य किए थे। यदि वे अपनी गतिविधि में थोड़ा सा परिवर्तन कर लेते तो उन आपत्तियों से सहज ही बच सकते थे, पर उन्होंने देखा कि यह कष्ट या हानि उस महान लाभ की तुलना में तुच्छ है, इसलिए उन्होंने प्रसन्नतापूर्वक अपने कष्ट साध्य मार्ग पर दृढ़ रहना उचित समझा। दूसरे लोग यह कल्पना कर सकते हैं कि उन्होंने बड़े कष्ट सहे, पर यदि उनकी मनोभूमि का कोई ठीक प्रकार परिचय प्राप्त कर सकेगा तो उसे प्रतीत होगा कि उनकी अंतरात्मा प्रसन्नतापूर्वक उन सबको सहन कर रही थी। भगवान जिसे अपनी शरण में लेते हैं, जिसे बंधन मुक्त करना चाहते हैं, उसके अनिवार्य कर्म भोगों को जल्दी जल्दी भुगतवाकर उसे ऐसा ऋण मुक्त बना देते हैं कि भविष्य के लिए कोई बंधन शेष ना रहे और फिर भक्त को फिर जन्म मरण के चक्र में ना जाना पड़े।
एक ओर तो विपत्ति द्वारा प्रारब्ध भोग समाप्त हो जाते हैं, दूसरी ओर उसकी आंतरिक पवित्रता बढ़ती है। इन उभय पक्षीय लाभों से वह बड़ी गति से परम लक्ष्य की ओर प्रगति करता है। तपस्वी लोग ऐसे कष्टों को प्रयत्न पूर्वक अपने ऊपर आमंत्रित करते हैं ताकि उनकी लक्ष्य यात्रा शीघ्र पूरी हो जाए। साधारणतः अनेक सद्गुणों के विकास के लिए भगवान समय समय पर अनेक कटु अनुभव कराते हैं। बच्चे की मृत्यु होने पर उसके शोक में वात्सल्य का हृदयगत परम सात्विक तत्व उमड़ता है, जिसके कारण वह अन्य बालकों पर अधिक प्रेम करना सीखता है। देखा गया है कि जिसकी पहली पत्नी गुजर जाती है वह अपनी दूसरी पत्नी से अधिक सद्व्यवहार करता है, क्योंकि एक पत्नी खो देने के कारण जो भावोद्रेक मन में हुआ उसके कारण दाम्पत्य कर्तव्यों का उसे ज्ञान हुआ है और अपने प्रथम दाम्पत्य की अपेक्षा दूसरे दाम्पत्य जीवन में अधिक सफल सिद्ध होता है। एक वियोग उसे उस खोई हुई वस्तु के महत्व को भली प्रकार हृदयंगम करा देता है। धन खोकर मनुष्य यह सीखता है कि धन का सदुपयोग कैसे किया जाना चाहिए। रोगी हो जाने पर आदमी यह जान पाता है कि संयत आहार विहार का क्या महत्व है। गाली देने पर जिसका मुंह पिट जाता है उसी को यह अक्ल आती है कि गाली देना बुरी बात है। जिसको अत्याचार सहना पड़ा वही जानता है कि दूसरों पर यदि जुल्म करूं तो उन्हें कितना कष्ट होगा। जब हम आपत्तिग्रस्त होकर दूसरों की सहायता के लिए हाथ पसारते हैं और दीन नेत्रों से दूसरों की ओर ताकते हैं, तब यह पता चलता है कि दूसरे दुखियों की सहायता करना हमारे लिए भी कितना आवश्यक कर्तव्य है। gayatrimantra के तु अक्षर की व्याख्या, आपत्तियों में धैर्य। लेखक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। धन्यवाद।